मेरे प्रिय आत्मन, सहज योग में आज यारी साहब का एक सवैया लेने जा रहे हैं। यारी साहब 1668 से 1723 ईस्वी तक दिल्ली में अलख जगाते रहे। फ़कीरों का कोई देश नहीं होता, फ़कीरों का कोई गांव नहीं होता, फ़कीरों का कोई मजहब नहीं होता, फ़कीरों की कोई जाति नहीं होती। यूँ कह सकते हो कि यारी साहब का जन्म मुसलमान परिवार में हुआ, मगर उनके गुरु बीरू साहब थे, हिंदू परिवार से आते थे। और फिर बीरू साहब के गुरु बावरी साहिबा थी, मुसलमान परिवार से आती थी। बड़ी सुंदर परंपरा है। बावरी साहब के शिष्य बीरू साहब, बीरू साहब के शिष्य यारी साहब, यारी साहब के शिष्य बुल्ला साहब, बुल्ला साहब के शिष्य गुलाल साहब, गुलाल साहब के शिष्य भीखा साहब। देखते हो संतों की दीपमाला सज गई है। यारी साहब बड़े अद्भुत संत हुए। कहते हैं, गुरु के चरण की रज लेकर दो नयन के बीच अंजन दिया। संतों ने अपने गुरुओं के प्रति अद्भुत अहोभाव व्यक्त किया है। आश्चर्य लगता है, मगर याद रखना, अध्यात्म अहोभाव की जीवन शैली है। संसारी और संत में इतना ही अंतर है। संसारी शिकायत के साथ जीता है और संत अहोभाव में जीता है। जब भी तुम शिकायत करते हो, याद रखना, हर शिकायत परमात्मा से शिकायत है। जब भी तुम अहोभाव व्यक्त करते हो, हर अहोभाव परमात्मा के प्रति अहोभाव बन जाता है। और जब भी अहोभाव में जीना शुरू करते हो, स्वर्ग की ओर तुम्हारे कदम उठना शुरू हो जाते हैं। और अहोभाव अगर व्यक्त करना हो तो गुरु से ज़्यादा सतपात्र कोई हो नहीं सकता। गुरु से शुरू करो अहोभाव और फिर देखोगे तुम्हारे पूरे जीवन में, तुम्हारे पूरे आचरण में, तुम्हारे पूरे जीवन शैली में अहोभाव छा जाता है। यारी साहब अपने गुरु के प्रति, बीरू साहब के प्रति अहोभाव व्यक्त करते हुए कहते हैं, अपने गुरु के चरणों की धूल लेकर मैंने अपनी आंखों में अंजन की तरह लगा लिया है, काजल की तरह लगा लिया है। गुरु के चरण की रज लेके दो नयनन के बीच अंजन दिया।
ऐसा ही कुछ अहोभाव गुरु अर्जुन देव जी ने अपने गुरु और पिता गुरु रामदास जी के प्रति व्यक्त किया है। चरण कमल तेरे धोई धोई पीवा, मेरे सतगुरु दीन दयाला। चरण धूर तेरी सेवक मांगे, तेरे दर्शन कौ बलिहारा। सिमर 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 नाम जीवा, तन मन होए निहाला। कुरमान जाऊ उस बेला सुहानी, जित तुमरे दुआरे आइया। नानक कौ प्रभु भय कृपाला, सतगुरु पूरा पाया। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, उस बेला पर, उस घड़ी पर, उस समय पर, उस वक्त पर मैं बलिहारी जाता हूँ जिस समय अपने गुरु के द्वार पर मैं पहुंचा। मुझ पर बड़ी कृपा हो गई गोविंद की, परमात्मा की असीम कृपा हो गई। कैसे पता असीम कृपा परमात्मा की हुई? कैसे तुम्हें पता चलेगा कि तुम पर परमात्मा की असीम कृपा हुई? सूत्र दे रहे हैं गुरु अर्जुन देव जी कि सतगुरु पूरा पाया। जिस दिन तुम पूरा गुरु अपने जीवन में पा लेते हो, जिस दिन कामिल मुर्शिद तुम अपने जीवन में पा लेते हो, समझना तुम पर परमात्मा की असीम कृपा हुई। सीधा साधा सूत्र है, अध्यात्म तो दो कदमों में आ जाता है। परमात्मा की कृपा होती है, कामिल मुर्शिद मिल जाता है, पूरा गुरु मिल जाता है। पूरा गुरु की कृपा होती है, परमात्मा मिल जाता है। बस कुल दो कदम में सारा अध्यात्म समाहित हो जाता है। कहते हैं यारी साहब, तिमिर माही उजियार हुआ, निरंकार पिया को देख लिया। कामिल मुर्शिद मिल गया। कामिल मुर्शिद के चरणों की धूल को अपने आंखों में अंजन की तरह लगा लिया। एक दिव्य दृष्टि पैदा हो गई और उस दिव्य दृष्टि में क्या देखा? तिमिर माही उजियार हुआ। भीतर तुम भी आंखें बंद करते हो, एक अंधेरा दिखाई देता है, लेकिन एक संत भी जब आंखें बंद करता है तो बाहर से ज्यादा रोशनी उसको भीतर दिखाई पड़ती है, बाहर से ज्यादा सौंदर्य उसको भीतर दिखाई पड़ता है, और भीतर का जो सौंदर्य है उसके सामने बाहर के सारे सौंदर्य फीके हो जाते हैं। ठीक कहते हैं तिमिर माही उजियार हुआ, भीतर एक उजाला फैल गया, भीतर एक आलोक छा गया, भीतर एक प्रकाश फैल गया। और उस प्रकाश में क्या देखा यारी साहब ने? निरंकार पिया को देख लिया। एक दीपक जल उठता है। एक कवि कहता है, मधुर मधुर मेरे दीपक जल, प्रियतम का पथ आलोकित कर। मेरा प्रियतम आ रहा है, जरा ऐ दीपक धीरे धीरे जलना, और जिन रास्तों से होकर मेरा प्रियतम आने वाला है, जरा उन रास्तों पर आलोक तो फैला देना। कबीर साहब इस बात को बड़े सुंदर अंदाज में कह रहे हैं, घट घट दीपक जरे लखे नहीं अंध है, लखत लखत लखी परे कटे जम फंद है। घट घट में दीपक जल रहा है, तुम्हारे भीतर भी वही दीपक जल रहा है जो बुद्ध के, कबीर के, नानक के और ओशो के भीतर जल रहा था। लेकिन घट घट दीपक जरे लखे नहीं अंध है, लेकिन अंधा देख नहीं सकता उसको।
घट घट दीपक जले लखे नहीं अंध है, लखत लखत लखी परे। लेकिन गुरु एक दिव्य दृष्टि तुम्हें दे दे तो देखना तुम शुरू करते हो और देखते देखते भीतर एक आलोक छाना शुरू हो जाता है। लखत लखत लखी परे कटे जम फंद है, और फिर तो मृत्यु का पाश तुम्हारे लिए कट जाता है। फिर तुम्हारे पास मृत्यु नहीं आती, यम नहीं आता, फिर तो तुम्हारे पास राम आता है स्वयं, मैत्री भाव के साथ आता है। चलो आ गया मैं तुम्हारे लिए, ऐसा प्यारे अंदाज में राम तुम्हारे पास आता है। यारी साहब बहुत ही सुंदर शब्द का यहाँ इस्तेमाल कर रहे हैं, इस शब्द पर जरा ध्यान देना। कह रहे हैं कि तिमिर माही उजियार हुआ, निरंकार पिया को देख लिया। ये निरंकार शब्द बड़ा प्यारा है। समाधि का पूरा सूत्र यारी साहब ने यहां पर दे दिया है। अध्यात्म की पूरी कीमिया इस एक शब्द में आ जाती है। इस एक शब्द को समझ लो, निरंकार को, तो समझने को कुछ बाकी नहीं रहता। और अगर इस एक शब्द को तुमने नहीं समझा तो तुमने अध्यात्म का कुछ भी नहीं समझा। तीन शब्द समझो, साकार, निराकार, ओंकार। साकार का अर्थ हुआ तुम्हारा शरीर, तुम्हारा मन। शरीर भी साकार है, सॉलिड है। तुम्हारा मन भी साकार का हिस्सा है, थोड़ा फ्लूइड है मगर वह भी आकार सहित है। मन भी आकार का ही हिस्सा है। जब तुम भीतर चलते हो अंतर्यात्रा में तो तुम शरीर से, इंद्रियों से और भीतर जाना होता है तुम्हें। फिर अंतर जगत का क्षेत्र आता है, जहां मन है, जहां विचार है, उसको भी पार करना पड़ता है, उस दहली को भी पार करना पड़ता है। फिर निराकार का क्षेत्र आता है। केवल निराकार कहो कि साकार से निराकार में जाना है तो बात थोड़ी फिसल जाती है। गौतम बुद्ध ने निराकार कहा, अनत्ता कहा, शून्यता कहा, और लोगों ने कहा कि ये तो मामला बड़ा मुश्किल है, निराकार को कैसे पकड़ेंगे, निराकार को कैसे आधार बनाएंगे, और पूरा बुद्धिज्म करीब करीब भटक गया। निराकार में भटकने के बड़े अवसर हैं। निराकार में तुम ठहर नहीं सकते। निराकार के क्षेत्र को भी पार करना पड़ता है। ध्यान में तुम निराकार तक जा सकते हो, ध्यान तुम्हें निराकार के पार नहीं ले जा सकता है। और निराकार के क्षेत्र को जब तुम पार करते हो तो उसके बाद ओंकार का क्षेत्र आता है, परमात्मा का क्षेत्र आता है, भगवत्ता का क्षेत्र आता है। केवल ओंकार कहो तो निराकार से चूक जाते हो। उपनिषदों ने ओंकार कहा, ऋषियों ने ओंकार कहा। केवल ओंकार को अगर जान लो तब भी समाधि घटित नहीं होती। केवल निराकार को जान लो तब भी समाधि नहीं घटित होती। निराकार में जब ओंकार का मिलन होता है तो समाधि का जन्म होता है। और यारी साहब कह रहे हैं निरंकार पिया को देख लिया, निराकार से ओंकार मिल गया, और उस समाधि में, उससे फलित जो समाधि हुई उसमें गोविंद को देख लिया।
इसलिए यारी साहब का यह कहने का अंदाज, और याद रखना बार बार संत इतनी मौज में नहीं आता कि तुम्हें पूरा सूत्र दे दे। ये तो कभी कभी संत की मौज होती है कि गहरे से गहरा सूत्र तुम्हें खोल देता है। यारी साहब का ही तुम दूसरा पद देखो, बिरहीन मंदिर दियना बार, बिन बाती बिन तेल जुगति सो, बिन दीपक उजियार, बिना दीपक के उजाला वहां फैला है। प्राण पिया मेरे गृह आयो, रची रची सेज समार, सुखमन सेज परम तत रहिया, पिया निर्गुण निराकार, गावहरू मिली आनंद मंगल, यारी मिलके यार। यहाँ थोड़ा सा छुपा ले रहे हैं यारी साहब, बातें वही है लेकिन बात थोड़ी छुप गई है। लेकिन कभी-कभी जब संत मौज में होता है तो रहस्य भी खोल देता है तुम्हारे सामने। और यह कह करके कि निरंकार पिया को देख लिया, करीब करीब खोल दिया है उस रहस्य को। कहते हैं यारी साहब, कोटि सूरज तह छपे घने। वहां पर क्या है जहां पिया रहता है? करोड़ों सूर्यों के जैसे दीप माला पंक्तिबद्ध रूप में दिखाई पड़ रही है। करोड़ों सूरज वहां उगे हुए हैं। जब तुम समाधि में जाओगे तो देखोगे अनंत सूर्य वहां प्रकट हो जाते हैं। कहते हैं तीन लोक धनी धन पाह लिया, और वहां पहुंचकर तीनों लोकों के स्वामी गोविंद को पा लिया, और गोविंद को पा लिया तो परम धन पा लिया, सबसे बड़ा धन पा लिया, राम रतन धन पा लिया। बड़ी मीठी कहानी है। कृष्ण के पास अर्जुन और दुर्योधन दोनों गए हैं। दोनों दावा कर रहे हैं कि आप हमारे पक्ष में लड़ो। कृष्ण कहते हैं दुर्योधन से कि दुर्योधन, अच्छा तुम मांगो, मुझे चाहते हो कि मेरी सेना को चाहते हो? एक तरफ मैं हूं एक पलड़े पर, दूसरी तरफ मेरी पूरी सेना है, क्या चाहिए? दुर्योधन कहता है कि सेना मुझे दे दो, तुम अकेले। और कृष्ण कहते हैं मैं शस्त्र भी नहीं उठाऊंगा। तो दुर्योधन कहता है कि फिर तुम्हारा उपयोग क्या है, बस सेना दे दो। अर्जुन से पूछते हैं कि अर्जुन तुम क्या चाहते हो, तुम्हारी मर्जी क्या है, तुम्हारी इच्छा क्या है? अर्जुन कहते हैं हे गोविंद, सेना का क्या करना, लड़ने के लिए तो मैं अकेला काफी हूं, मुझे तो एक धनी धन मोरा हो, बस तुम आ जाओ मेरे साथ, तुम आ गए तो सब कुछ आ गया। इसी बात को धरनीदास एक संत हुए बिहार के, कहते हैं एक धनी धन मोरा हो, काहू के धन सोना रूपा, काहू के हाथी घोड़ा हो, काहू के मणिमानिक मोती, एक धनी धन मोरा हो। वह गोविंद मिल जाए तो समझना कि तुम्हें सारा धन मिल गया। कहते हैं यारी साहब, सतगुरु ने जो करी कृपा, मरिके यारी जुग जुग जिया। और जब सतगुरु की कृपा हुई तो जीते जी मरने की कला हमने सीख ली। जीते जी मरना यह संतों में एक विशेष बात, विशेष उपदेश तुम पाओगे, ये जिसको हम ध्यान कहते हैं, जिसको हम समाधि कहते हैं, इसे ही संत जीते जी मरना कहते हैं। मिर्दाद, किताबें मिर्दाद एक बड़ी सुंदर कृति है, उसमें कहता है, मिर्दाद कहता है, जीने के लिए मरो, अगर सचमुच जीना चाहते हो तो मरने की कला तुम्हें आनी चाहिए। गोरखनाथ जिसको कहते हैं, मरो हे जोगी मरो, मरन बड़ो है मीठा, असमरनी मरो जसमरनी गोरख मर दीठा। अरे योगी, मरने की कला जान लो, ऐसे मरो जैसे गोरख मर गया ध्यान में, समाधि में। असमरनी मरो जसमरनी गोरख मर दीठा, जैसे गोरख जीते जी मर गया और उसने परम सत्य को देख लिया, गोविंद को देख लिया, ऐसे ध्यान और समाधि में मरना तो सीखो। कहते हैं कबीर साहब, मरते मरते जगमुआ, अवसर मुआ न कोय, दास कबीरा यो मुआ, बहुरी न मरना होए। मरते तो सब लोग हैं, लेकिन जीते जी जब अवसर है तुम्हारे हाथों में, उस समय अगर मरने की कला सीख जाओ, तब तो फिर दोबारा तुम्हारा मरना नहीं होता, फिर मृत्यु तुम्हारे अधिकार में हो जाती है, फिर तुम अमृत तत्व को जान लेते हो। जीते जी मरने की कला जानना, जीते जी मर जाना सहज योग है। हरिओम।
Knowledge.